हे गाइस देखो बजट पर मैं किस स्टॉक्स पे ध्यान दूंगा। देखिए ये कोई रिकमेंडेशन एडवाइस या टिप्स नहीं है, बस मैं आपको बता रहा हूँ अपनी कि भाई मैं किस चीज़ पे ध्यान दे सकता हूँ करके। अच्छा लगा तो खरीदने की कोशिश करूँगा, अच्छा नहीं लगा तो फिर छोड़ भी दूंगा सर, ऐसा रहेगा। क्योंकि देखो जब बजट होगा तो लगभग ग्यारह बजे के आसपास के आजू बाजू सर मीटिंग वगैरह होगा या जो भी होगा, अनाउंसमेंट वगैरह आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये हमारे पास इलेवन या ट्वेल्व ओ क्लॉक जो है सारी खबर आना स्टार्ट हो जाएगा सर। और लगभग जो है दो या तीन बजे तक लगभग मैं आपको बोलूँगा अच्छा खासा जो है Market में इंपैक्ट उसको देखने को मिल जाएगा। तो वहाँ पर डिसीजन लेंगे कि भाई क्या कर सकते हैं, किस फील्ड में सरकार ने कहाँ पर ज़्यादा ध्यान दिया है, नहीं ध्यान दिया, उसके हिसाब से सर, ठीक है। अच्छा लगा तो खरीदेंगे, नहीं लगा तो बेच देंगे। तो याद रखिएगा ये कोई रिकमेंडेशन एडवाइस या टिप्स नहीं है, खरीदने बेचने की कोशिश मत कीजिएगा। हो सकता है सर जो मैं बोल रहा हूँ और निर्मला सीतारमन जी ने वो अनाउंस ना किया, बिल्कुल हो सकता है सर, या हो सकता है सर कुछ और भी मुद्दे उठा लिए गए हों उसको छोड़ दिया गया हो करके। मतलब अब भाई ये, ये, ये मैं नहीं बोल सकता ना कि भाई उनके दिमाग में क्या चल रहा है। हो सकता है कि वो देश को और कई गुना आगे लेके जाना चाहते हैं, वहाँ उस लेवल तक हम नहीं देख पा रहे हैं। वो सर पूरे देश के लेवल से सोचते हैं और हम लोग जितने भी होते हैं सर, हम लोग केवल अपने प्रॉफिट के लेवल से सोचते हैं, ऐसा होता है। तो सर देखिए मैं स्कोट्स पे ध्यान दे सकता हूँ सर, स्कोट्स पे, ठीक है। अब ये क्यों, मैं आपको वो भी बताऊंगा रीज़न, ठीक है। सबसे पहले चीज़ तो मैं बोलूँगा कि सर जब राकेश झुनझुनवाला थे तो राकेश झुनझुनवाला का ये फेवरेट स्टॉक हुआ करता था सर, फेवरेट हुआ करता था। और भले ही आज के रेट में राकेश झुनझुनवाला हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनके पोर्टफोलियो में अभी भी सर ये स्टॉक है। और ये आज से लगभग चार हज़ार के बाजू में चला गया सर। ये स्टॉक मैं तब से फॉलो कर रहा हूँ जब ये सात सौ रुपये के आजू बाजू होता है। कितने रुपये में? तो सर जब ये सात सौ रुपये के आजू बाजू था तब से मैं इसको फॉलो कर रहा हूँ सर। पाँच सौ रुपये दिखा आप लोगों को, दिखा तब से, और आज सर लगभग ये छः सात गुना हो चुका है। लंबे समय में सर इसने जो प्रॉफिट निकाल के दिया है काबिल तारीफ़ है सर। इसमें हम मतलब क्या ही बोलूँ, मतलब बहुत बड़ी चीज़ है और बहुत अच्छी चीज़ भी है सर, ठीक है। और ये, ये, ये क्या करती है कंपनी, देखिए ये जो स्कोट्स ये जो कंपनी है ना सर, इसको क्यों बेनिफिट मिल सकता है। देखो या तो ये सरकार, अगर देखोगे सरकार जो है या तो सर एग्रीकल्चर पे ध्यान देगी सर, ठीक है। तो उससे लगभग अगर देखोगे तो एग्री मशीनरी वगैरह है तो ये कंपनी सबसे बड़े लेवल में बनाती है सर, सबसे बड़े लेवल में बनाती है। याद रखिएगा कि एग्रीकल्चर हमारे इंडिया का मतलब आन बान शान है सर। जितना ज़्यादा हम लगभग खेती करेंगे चीज़ों को, अभी देखो एथेनॉल की बातचीत चल रही है सर, एथेनॉल, तो सर एथेनॉल कहाँ से आएगा? गन्ने से निकलेगा सर, या कॉर्न से निकलेगा, या चावल से निकलेगा, मतलब जहाँ से भी निकलेगा, खेती करके सर हमें उसको उगाना पड़ेगा, है कि नहीं। तो ये सभी चीज़ों में सर लगभग जो है ये सारी मशीन्स वगैरह जो है हेल्प करते हैं सर, बहुत सारे टाइप के ये मशीन्स बनाते हैं। और नहीं तो सर सरकार कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कुछ खबर ला सकती है, इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, वो तो हर बार आता ही आता है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड भी अगर सर कुछ खबर आता है तो उसका भी इंपैक्ट यहाँ पर लंबे समय में आपको देखने को मिलता है।
कुछ भी, क्योंकि सर कंस्ट्रक्शन और इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड भी सर ये कंपनी बहुत सारे ऐसे मशीन्स बनाती है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है सर। उसके बाद अगर आप देखोगे तो कंपनी ये जो है फिर सर रेलवे इक्विपमेंट्स वगैरह भी बनाती है, रेलवे से रिलेटेड सर, उससे रिलेटेड जो है ब्रेक वगैरह बनाती है, ब्रेक बनाती है और भी बहुत सारी चीज़ें बनाती है सर। तो किसी न किसी तरीके से इस कंपनी को सर बेनिफिट हो ही जाता है। और इस फील्ड में जो कंपनी काम कर रही है सर 11.6% तक का मार्केट शेयर लेके चलती है सर, कोई और यहाँ पर है ही नहीं सर, कोई और नहीं है सर। इंडिया के साथ साथ सर इंडिया के बाहर भी ये कंपनी जो है काम करने की कोशिश करती है। कंपनी के पास काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है, उसके बावजूद भी कंपनी के पास देख सकते हो न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं सर, ठीक है। और काफ़ी अच्छा कंपनी के पास कॉन्टैक्ट भी है सर, ऑर्डर बुक है। बोला जा रहा है कंपनी लॉन्च थ्री यहाँ देख सकते हो जो भी लगभग जो है product under the railway segment बताया जा रहा है। तो ये क्या है सर, और इसके वजह से फिर इनको और ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिल सकता है। वंदे भारत कोचेस से रिलेटेड देख सकते हो। तो सर ये सारा फायदा जो है ऐसी कंपनी को मिलता है और इसी वजह से ये भागते हुए नजर आते हैं। कभी आप लोगों ने सोचा कि रेलवे से भी इसको कोई फ़ायदा होगा? डायरेक्ट वंदे भारत 500 600 सरकार ने बोला कि भाई 500 ट्रेन बनाएंगे, 600 ट्रेन बनाएंगे, तो सर सबसे ज़्यादा फ़ायदा इसी कंपनी को होता हुआ नजर आएगा। या तो फिर सर सरकार यहाँ पर देख लो मेट्रो कोचेस के ऊपर ध्यान देगी। हमारे देखोगे हमारे इंडिया के अंदर लगभग टेन सिटीज़ में सर मेट्रो चल रहे हैं, एकदम धड़ाधड़ फुल स्पीड में चल रहा है। टेन सिटीज़ में सर मेट्रो और ज़्यादा जो है कंस्ट्रक्शन हो ही चुका है, ऑलमोस्ट आप समझो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने वाला है, ठीक है। और सरकार दस सिटीज़ के लिए सर प्लान कर चुकी है। सरकार बोल रही है कि भाई ये थर्टी छोड़ो, हम हंड्रेड सिटीज़ में मेट्रो चलाना चाहते हैं सर। उसकी वजह से भी सर ऐसी कंपनी को बेनिफिट होता है। अब जो ये कंपनी है सर, अब ये जो कंपनी है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के मार्केट में फोकस करना स्टार्ट कर रही है सर। अब इसके वजह से सर इस कंपनी को जो है बेनिफिट देखना स्टार्ट होगा। नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजी भी लगभग जो है ये कंपनी इस्तेमाल करने की कोशिश करती है। ये देख लीजिए ट्रैक्टर से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें जो है कंपनी बनाती है, न्यू टेक्नोलॉजी के साथ भी आती है सर ट्रैक्टर में। और ये किसानों के लिए सर लगभग जो है मेन मुद्दा होता है, प्राइमरी होता है सर ये मेन मुद्दा, कुछ हो या ना हो, क्योंकि सर इसी के हेल्प से लगभग वो खेती कर पाते हैं, बहुत सारे काम कर पाते हैं सर, खेती भी कर पाते हैं इसकी मदद से, और सर लगभग जो है ये मोबाइलाइज भी कर पाते हैं सर, सामान को एक जगह से दूसरे जगह लेके जा भी पाते हैं सर, वॉल्यूम में, अच्छे खासे वॉल्यूम में लेके जा पाते हैं। और आपको मैं बता दूँ कि इंडिया के अंदर से लगभग जो है सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट लोग अगर आप देखोगे तो लगभग फार्मर हैं या रिलेटेड फार्मर से रिलेटेड काम करते हैं सर, खेती बाड़ी में ही सर उनका काम लगा हुआ है। फिफ्टी परसेंट तो आप रख लो सर, पचास परसेंट पॉपुलेशन तो सर मैं आपको बोल दूं कि यही एग्रीकल्चर में कहीं ना कहीं सर जुड़ा हुआ है ये पचास परसेंट पॉपुलेशन, डेढ़ सौ करोड़ में आप सोच लो सर, इतने बड़े पॉपुलेशन जो है इस चीज़ में सर ये है, क्या बोलते हैं कि इसी फील्ड में है। उसके साथ साथ सर ये, ये इस टाइप के जो मशीन है सर कंस्ट्रक्शन में, बिल्डिंग में, या लगभग ये, ये सारे मशीन जो है सर शहरों में बहुत ज़्यादा चलते हैं। शहरों में सर ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा चलती है, बड़ी बड़ी इमारतें बनाने हैं या कोई भी काम करना हो तो सर कंस्ट्रक्शन फील्ड में हो, आपको रेलवे में, रेलवे के लिए, मेट्रो के लिए ब्रिज बनाना हो, किसी भी तरीके से, तो सर ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं सर। हाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं और ये सारे मशीन्स वगैरह महंगा भी होता है सर। उसके साथ रेलवे तो देख सकते हो रेलवे के लिए भी कंपनी काम करती है सर। एडवांस टेक्नोलॉजी के ऊपर भी इस तरह ये रेलवे से रिलेटेड जो है कंपनी काम करती है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसमें मुझे लगता है कि ऑल इन वन की तरह है। आपको कैसा लगा? देखो, अगर आपको ख़राब भी लगा तो कोई दिक्कत नहीं, चलेगा। ऐसा भी मैं कोई ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं हूँ जो मैं आपको बता दूँ। जब आप इस कंपनी का income statement, balance sheet, cash flow देखिएगा ना, तो आपको लगेगा कि हाँ भाई अच्छा खासा जो है, अच्छी खासी है कंपनी, मजबूत है। तो बाकी आप देखिए आपको कैसा लगा। अगर आपको ख़राब भी लगा हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो मैंने आपको ये भी बताने का कोशिश किया कि भाई मैं क्यों ऐसा कर सकता हूँ, क्यों खरीद सकता हूँ, तो मैंने आपको रीज़न बताया। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपने demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर demat account बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह लगता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है सर।